नमस्कार दोस्तो uswagat आपका हिंदी magic tricks यूटूब channel पे तो आज के वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ magic with coffee cups तो गाइस coffee cups के साथ में आपको मैजिक सिखाने वाला हूँ वो काफी अलग है काफी लोगों ने पहले से coffee cups के उपर magic tricks डाल रखी है तो guys यह बिल्कुल ही अलग magic trick है आप coffee cups देखके वीडियो छोड़के मत जाना क्योंकि वीडियो काफी interesting है मैं आपको guarantee देता हूँ कि ये वीडियो काफी interesting है और आपको काफी मजाने वाला है तो guys हमेशा की तरह है पहले इस magic को पहले मैं आपको करके दिखाऊँगा और फिर बताऊँगा इसके पीछे का secret जिससे आप भी magic सीख पाऊगे तो चलिए guys विना time based के शुरू करते हैं आज की magic trick तो guys जैसा कि आप देख सकते हों कि मेरे पास यहां पर तीन coffee cups हैं और एक है मेरे पास paper ball जिसे मैंने दो notebook से paper फाड़े और उनसे बनाया हुआ है तो इन तीन coffee cups और इस paper ball के साथ मैं आज मैं आपको काफी कमाल की magic trick करके आपको दिखाने वाला हूँ ठीक है तो आपको पता है कि जो paper ball है इस cup के अंदर है ठीक है और यह दो बाकी cup है वो है बिल्कुल खाली ठीक है तो अब मैं थोड़ा से यहां पर magic लगा दिया मैंने और अब मैं क्या करता हूँ कि मैं इन जो cups है इनकी जो position वो change कर देता हूँ तो आपको लग रहा हुआ कि जो ball है वो इस cup के अंदर है और इस cup के अंदर कुछ भी नहीं है ठीक है गाईज तो मैं इस cup को उठाता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि इस cup के अंदर कुछ भी नहीं है और जो ball थी वो यहां पर आ चुकी है इस cup के अंदर तो गाईज कायब होके इस कप के अंदर ये बॉल आ चुकी है तो फिर से याप एक मैजिक लगाता हूं और अब आप देखियो क्या होता है, तो फिर से याप एक मैजिक करता हूं मैं अभी एक छोटी सी magic बेव देता हूँ तो guys magic हो गया है तो guys अब आप देखोगे कि जो ball थी वो पूरी तरह से Venice हो चुकी है पूरे के पूरे cups के नीचे से सभी cup में से ball गायब हो चुकी है तो guys यही था आज की magic trick तो वीडियो छोड़के आप कहीं मत जाना क्योंकि अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस magic को मैंने कैसे किया तो guys आज की magic trick आपको कैसी लगी इस वीडियो के नीचे comment करके आप हमें जरूर बता है तो चली guys अभी आपको मैं बता देता हूँ कि इस magic को मैंने कैसे किया और आप इस magic को कैसे कर सकते है लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दे है और अगर आप हमें support करना चाते हो आपको चीए तीन coffee cups और तीन paper balls तो guys यहाँ पर जो पहला secret है वो है paper ball ठीक है हमारे पास एक नहीं तीन paper balls होती है जिसे हम क्या करते है पहले से ही जो side वाले glass है उनमें डालके रखते है और तीसरी ball को मैं आपके सामने कुछ इस तरह से डालता हूँ तो guys आपको एक और secret है इन glass के अंदर है ठीक है आप देख सकते हो गुमा के देखा देता हूँ तो यह पीछे होने की वज़े से जो cut लगाई है मैंने यह दिखाई नहीं देते हैं ठीक है तो इससे क्या होता है इससे हमें help मिलती है जो ball है उसको उठाने में तो ball venice इस तरह से हो जाती है ठीक है आप देख सकते हो ball इसमें कुछ इस तरह से पकड़ लेते हैं और ball venice हो जाती है जब हमें ball दिखाने होती है तो हम इसको सीधा उठाते हैं और जब हमें venice करनी होती है कुछ इस तरह से venice कर देते हैं तो गाईस यही था इस magic के पीछे का secret अगर वीडियो आपको अच्छी लेगे तो please like और share करना ना भूलें